हेलो हाई एवरिवन मेरे वी कीचन यूटूब चैनल में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आज हम नवरात्री के अस्टमी और नौमी के दिन कन्या पूजन में बनने वाले काले चनी का प्रशाद बनाएंगे तो आएए हम बनाते हैं काले चनी का प्रशाद सबसे पहले हमने काले चनी का प्रशाद बनाने के लिए ये 1500 ग्राम काले चनी लिए और इन्हें हमने रात भर भीगा कर सुबा अच्छे से धो कर और एक ग्लास पानी डालकर हमने थोड़ा सा नमक करीब हाफ टीज स्पून और इन्हें कुकर में डालकर गैस पर रखकर पका लिया है यानि 5-6 सीटली लगाएंगे और 5 मिनट से माज करके हम इन चनों को उबाल लेंगे और ये चनी देखें इतने अच्छे उबल देखें कि यह हाथ से यह दिखें ऐसे दब रहें तो हमारी चने इस तरह से बॉयल ह होने चाहिए फिर हमने इन चनों को छान लिया और उसका पानी हमने एक अलग बरतन में निकाल कर रख लिया है इस पानी को हम फैकेंगे नहीं इसी चने में ही यूज कर लेंगे अब सबसे पहले हमने यह एक गयस उन कर ली है और गयस पर हम एक लोही की कढ़ाई में हम पाल की अपधिया बॉर आफा देंगे ओइल इसमें ज्यादा नहीं लगता है ये तेल हमारा गरम हो गया है और हम इसमें 140 टीस्पून हींग डालेंगे 140 टीस्पून साबगुची रा 1 टीस्पून कदू कस्किया हुआ अध्रा 3-4 कटी हुए हरी निर्च ये हरी निर्च और अध्रबून गया है और अब हम इसमें ये एक शूटा सा टमाटर बारी बारी काटकर डालेंगे टमाटर ओप्षियों है अगर आप डालना चाहते हैं तो डालें नहीं तो मढ डालेंगे क्अधक म्नैञ्ट सामर्च कि अतंटर हो बारी ग्राट आध्रा डालेंगे वोरी और टीज देखे स्थिटे ज़ीं पाउडर दालेगे और छोलills मसाले चंपने मटोंे से चोली मसाले meshpogon कोलोग और गोछुष छोली मसाले डालreceर आप नहीं चाहें तो आप मड़ करताव सहां हम ये भी इसी में डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार डाल देंगे नमक थोड़ा हलका ही डालेंगे क्योंकि हमने बॉयल करते समय भी नमक डाला था और अब इसे गैस का फ्लेम टीज करके फुल आज पे और ढग कर हम इसे पानी सूख में तक पकाईंगे अब बीच में हम इसे एक बार थोल कर देख लेंगे अब इसे थोड़ा सा पानी है तो हम इसे थोड़ी देर के लिए और डग देंगे फिर हम थोल कर देखेंगे ये देखेंगे इसका पानी बिल्कुल सूख गया है तो यह देखिए यह चनी का पानी बिल्कुल सूख गया है तेल उपर आ गया है और अब हम इसमें इसमें अमचूर पाउडर डालेंगे लेकिन आज हम यहां पर अमचूर पाउडर नहीं डालेंगे बल्कि हमने यहां पर यह वन टी इस्पून चाट मसाला लिया है अगर आप चाट मसाला नहीं डालना चाहते तो आप अमचूर पाउडर डालेंगे चना जब हमारा बिल्कुल तैयार हो जाए तो अब हम इसमें यह डाल देंगे और इसे खुब अच्छे से मिला कर और हम इसे सर्व कर लेंगे तो यह लिजे यह मसालेदार काली चनी का प्रशाद तयार है और अब हम इसकी गार्णिश करेंगे कोरियंडर जिंजर और ग्रीन चिली से तो ये लिजे काली चनी का प्रशाद तेयार है इस नवरात्री अश्टमी नौमी के दिन कन्या पूजन में काली चनी का प्रशाद आप इस तरह से एक बार बनाईएगा जरूर और हम आशा करते हैं कि इस तरह से आप अगर रेसिपी बनाएगे काली चनी का प्रशाद तो आपके परिवार वालों को और दोस्तों को ये चनी जरूर पसंद आएगे और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स को फेस्ब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और सब्स्क्राइब करने के बाद बैल आइकन को जरूर दबाएगा जिससे की मेरी आने वाली रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए तो फिर मिलते हैं एक नही रेसिपी के साथ तब तक के लिए जैम आता दें